नमस्कार मैं हूँ तोशी और आप देख रहे हैं इंडिया.com और Cricket Country तो IPL इस समय काफी जोर शोर से चल रहा है और आज का IPL का मुकाबला दो ऐसी टीम्स का है जिनका इतिहास काफी बहतरीन रहा है मैं बात कर रही हूँ Royal Challengers Bangalore और Chennai Super Kings की जी हाँ एक तरफ जहां Mahindra Singh धोनी है वहीं दूसरी तरफ विरात कोहली है तो आपको बता दे कि मुकाबला मुंबाई के DIY पार्टल स्टेडियम में शाम साड़े साथ बजे से शुरू होगा वहीं टॉस जो है वो साथ बजे हो जाएगा तो आईए विडियो में आगे हम आपको बताएंगे कि कौन से ग्यारा खिलाडी मैदान में उतर सकते हैं वहीं मुंबाई में कैसा रहेगा मौसम और DIY पार्टल स्टेडियम की पिच किसका देगी साथ तो आईए सबसे पहले एक नज़र डालते हैं Royal Challenges Bangalore और Chennai Super Kings के Team Squads पर तो ये थे RCB और CSK के Team Squads अब देखते हैं कि RCB की और से फाफ टूपलेसी किन ग्यारा खिलाडियों को मैदान पर लेकर उतरेंगे तो अभी तक चिन्नाई ने एक भी मुकाबला नहीं जीता है तो ये देखना दिल्चस्प होगा कि क्या रविंद्र जडेजा के Playing 11 में कोई बदलाव आएगा एक नज़र जालते हैं चिन्नाई के Predicted Playing 11 पर वाई रविंद्र जडेजा, चिन्नाई सुपर किंग से रितुराज का एक वाज, रॉबिन उतपा, मोईन अली, अमबाती राइडू, शिवम दूबे, एमसोनी, डुवेन ब्रावो, महीश ठीक शना, क्रिस जॉर्डन और मुकेश शौदरी के साथ मैदान पर उतर सकते हैं वाई इस पिच पर आखरी दो गेम्स जो खेले गए हैं, उसमें काफी ज्यादा रंस बने थे, लेकिन रंस को आसानी से चेज भी कर लिया गया था, तो इस पिच पर जो भी टीम टॉस जीते गी, उसका जीतने का जो चांस है, वो काफी ज्यादा हो जाता है मुंबाइ के मौसम की बात करें तो बारिश की सम्भावना बिलकुल भी नहीं है, हाला कि यूमिडिटी जो है, वो काफी ज्यादा होने वाली है मैच के दौरान, और डियू भी एक इंपोर्टन्ट फाक्टर प्ले करेगी मैच के दौरान, वहीं तापमान जो है, वो 31 से 32 सेल्सियस की बीच सेटल होगा, तो ये था चिन्दाई सूपर किंग्स और रॉयल चालेंजर्स बैंगलोर का मैच प्रिव्यू, हमने आपको बताया कौन से 11 खिलाडी मैदान पर उतर सकते हैं, पिच कैसी रहेगी और मौसम का हाल कैसा होने वाला है, तो अगर आपको मैच क अगर जानने हैं, उसके लिए सिंप्ली आप इंडिया.com या फिर क्रिकेट कांट्री पर लॉग आउन कर सकते हैं, और ऐसे मैच की अप टू डेट इन्फोमेशन के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाद!